आल राइट, so in this episode of Garibakbar, we will talk about अगर कोई क्राइम चाइल्ड से कंड़क्ट हो जाता है, तो क्या होता है, क्या उसे सजा होती है, क्या उसे फाइन होता है, क्या उसके पेरेंट्स को सजा होती है, या उसकी फैमिली को सजा होती है, या उसे खुद सजा होती है, so आपने काफी सब्सक्राइब कर दिया, एक बच्चे ने दूसरे बच्चे का मंडर कर दिया, एक बच्चे ने दूसरे बच्चे का हाथ तोड़ दिया, पैर तोड़ दिया, बलबलबला, got it, तो ऐसे में क्या होता है, let's start it, so in this video, we will break down these confusions, so let's get started, but before getting into the video, you have to do my two works, as I always say, so the first work is Instagram, if you have not follow me on Instagram, please start following me, and the second thing is, hit the subscribe button, and press the bell icon, to receive all the updates from the Garibakbar, so shall we roll the intro, yes please, intro, so okay, you love children, I love children, even our law is also love the children, yes, law भी हमारे children को काफी प्यार करता है, so इसका proof यह है, according to section 82 and 83, so what are these sections, let's start it, but before getting into the age, we will talk about types of child, तो types of child जो होते है वो होते है, एक होता है 7 year तक, I mean जिसकी age 7 year है, उसको child को चॉइड कर चूइड किशन किया जाते है, उसको भी child किशन किया जाते है, अगर कोई child है, So first आता है कि अगर कोई child है 7 साल से छोटा है या 7 साल तक उसकी age है अगर वो कोई crime conduct करता है तो उसे कोई भी सजान नहीं होती Yes, कोई भी सजान नहीं होती Because he is a child under the eyes of law And the second thing is अगर जो 7 साल से 12 तक की age में consider किया जाता है यानि कि जो 7 से 12 साल की age में है उसको क्या होता है उसको according to 83 of IBC उसे immature conditions देखी जाती है Immature conditions क्या होती है वो देखा जाते कि जो बच्चा है वो कितना समझदार है अगर बच्चा सारी चीज समझता है तब उसने crime किया है तो उसे punishment होगी अगर वो बच्चा age उसकी 7 से 12 यर तक है लेकिन उसे mature understanding नहीं है वो समझता नहीं है कि मैं क्या करने जा रहा हूँ So इस पे depend करता है अब mature understanding क्या होती है मैं आपको एक example देता हूँ Very live Get started So एक बच्चा है स्कूल में Suppose Got it एक student है उसकी age 9 यर से अबब है I mean 10 यर होगी Got it And the second is 11 यर का एक boy है तो जो 10 यर वाला है वो 11 यर वाले students की murder कर देता है उसको kill कर देता है उसको मार देता है जान से By the help of knife चागू के help से और वो children है वो वहीं पे खड़ा होता है वो भागता नहीं है क्योंकि उसे इतनी mature understanding नहीं है कि अगर मैं यहां से भागूँगा नहीं तो मुझे यह नहीं होगा तो उसे पता ही नहीं है उसने बस skill कर दिया और वहीं पे खड़ा है तो ऐसे में क्या है यह इन mature understanding है उसको knowledge नहीं है कि यह क्या कर दिया मैने तो ऐसे में उसको punishment नहीं होगी Got it लेकिन अगर वोई children मार के किसी के पास भाग जाता या फिर school से भाग जाता या फिर मतलब वहां से भाग जाता तो उसमें पता चलता कि उसकी mature understanding है यानि कि उसने crime किया है तो वो भागा क्यों Got it तो अगर वो भागता है तो उसको सजा होगी juvenile justice के board के तहत और वो उस पर चर्चा करेंगे After पहले उसकी counselling होती है और उसके बाद उसको Got it So आप मेंसे कुछ लोग सोच रहोंगे कि ऐसे तो कोई भी बच्चा crime कर दे उनको कोई punishment नहीं होगी तो अगर जो second वाइली condition थी जिसमें immature person होता है अगर वो मतलब समझता हो सारी बाते और वो crime कर देता है तो ऐसे में क्या होता है juvenile justice law है हमारे पास इसमें क्या होता है उस बच्चे की counselling होती है उसे अगर final हो जाता है कि उसकी immature understanding थी या फिर उसकी mature understanding थी तो उसे बालसुदार ग्रह बेश दिया जाता है और हो सके तो उससे fan भी ले सकते हैं इस case में लेकिन अगर जो age है अगर जो age बच्चे की 7 years से कम है उसमें क्या होता है अगर वो crime कर दे तो क्या होता है तो उसमें क्या होता है उस बच्चे से तो आप कुछ ले नी सकते हैं I mean वो तो IPCU से बचा लेती है Under Section 82 से बचा लेता है तो ऐसे में क्या होता है स्कूल की negligence conduct हो जाती है I mean suppose जो crime है वो school में हुआ है Gothic school में हुआ है या फिर society में हुआ है जहां पर भी होता है जहां जोरिडिक्शन होता है वहां पर फिर उसकी negligence आजाती है School में हुआ है तो school की negligence आजाएगी और वहां से compensation ले सकते हो school से अगर किसी society में हुआ है तो वहां से ले सकते हो जहां भी हो वहीं से आप उस चीज की liability arise हो जाती है और वहां पर एक option हो जाता है कि उस चीज से compensation आप ले सकते हो got it so I hope it is clear now about children so I will see you in the next video bye